ऐसे दुकान भी मिला था वो भी जल के राख हो चुका है।
उनके सामने हम भी बोल रहे हैं, बोल तो रहे हैं, लेकिन हमारे साथ क्या होगा इसका भी हमको परिणाम भोगना।
कहीं प्रशासन जो न्याय देने का काम करती है वो अंधी हो गई है, वो उसको दिखता नहीं है कि किसके साथ न्याय करना है, किसको गिरफ्तार करना है। नमस्कार, आप देख रहे हैं नया बिहार न्यूज़ में अमित विक्रम। बिहार में दबंगई की अब हद हो गई है। विधवा औरत के साथ भी लोग अब दबंगई कर रहे हैं। ज़मीन के लिए, उसको उजाड़ने के लिए लोग जो है रोज़ नया नया षड्यंत्र कर रहे हैं। इसी कड़ी में मुजफ्फरपुर के करजा थाना क्षेत्र के गोपालपुर गांव में एक औरत के मरई को जला दिया गया। आप देख रहे हैं पीछे जो है ये एक मरई है जो जला हुआ मरई है और ये विधवा औरत की मरई है और इस मरई को जला दिया गया। इसमें बच्चे सो रहे थे। किसी प्रकार से जो है आस पड़ोस के लोगों ने जो है पानी डालकर मरई मरई में से आग बुझाने का काम किया और बच्चे को बचाया गया। विधवा औरत हैं और सबसे बड़ी बात है कि जब ये अपने आ, मतलब घटना को लेकर जब ये थाना में पहुंची, ये मामला आठ नौ का है, आठ सितंबर का मामला है। जब ये करजा थाना में पहुंची तो करजा थाना प्रभारी ने कहा कि जब तक दो लोगों का नाम नहीं हटाओगे तब तक हम एफआईआर नहीं दर्ज करेंगे। तो कहीं ना कहीं थाना जो है, जो न्याय देने का काम करती है, लोग थाना पे और कानून पे भरोसा करते हैं और थाना और कानून जो है वो बिक जाता है और जनता को न्याय नहीं मिलता है। हम बात कर रहे हैं मुजफ्फरपुर के करजा थाना की। गोपालपुर गांव है, वहां पे एक विधवा औरत का घर जला दिया गया है। हम परिजनों से बात करेंगे कि मामला क्या है और किस कारण से एफआईआर नहीं लिया गया है, किन लोगों का नाम हटाने के लिए पुलिस प्रशासन के द्वारा दबाव डाला गया है, इस पे भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ कुछ स्थानीय लोगों से भी बात करेंगे कि मामला क्या है। देखिए, ये मरई को जला दिया गया है, चूल्हा है, बर्तन है, बिछावन है, सभी को जला दिया गया है। क्या कारण रहा होगा जलाने के लिए, हम तो आ, बात करेंगे स्थानीय परिजनों से। लेकिन कहीं ना कहीं प्रशासन जो न्याय देने का काम करती है वो अंधी हो गई है। वो उसको दिखता नहीं है कि किसके साथ न्याय करना है, किसको गिरफ्तार करना है, किसको छोड़ना है। ये तमाम बातें जो है प्रशासन की, वो कहीं ना कहीं ये साबित करती हैं कि प्रशासन बिक गया है। स्थानीय थाना करजा थाना जो है उसके जो पदाधिकारी हैं, थाना प्रभारी हैं, वो बिके हुए हैं और एफ I R launch नहीं कर रहे हैं। सबसे पहले हम पीड़िता से मिलते हैं, पीड़िता का नाम जानते हैं कि क्या क्या नाम है और क्या मामला है। हमारे सामने पीड़िता है, क्या नाम है आपका?
सीमा देवी।
सीमा जी, सीमा देवी जी।
जी।
क्या पति का क्या नाम था?
स्वर्गीय धीरेन्द्र सिंह। स्वर्गीय धीरेन्द्र सिंह।
धीरेन्द्र सिंह। क्या मामला क्या है बताइए।
जी हमारा घर जला दिया है। बच्चे लोग के लिए किसी में सोए थे, छोटा सा घर था, इसी में लेके सोए थे बच्चे लोग को। रात में ग्यारह बजे के करीब में रणधीर सिंह, शंभू सिंह, देवनाथ सिंह सब मिल के मेरा घर को जला दिया।
रणधीर सिंह और शंभू सिंह कौन है ये लोग?
रणधीर सिंह हुए हैं देवनाथ सिंह का लड़का है और शंभू सिंह उनका देवनाथ सिंह का भाई है। और
तो ये लोग का आपसे क्या झंझट है, क्या मामला है?
उन लोग का झंझट है यही कि पैसे के कारण ही हम लोगों को
नहीं तो मतलब आपने क्या इनसे पैसा लिया था?
जी हम नहीं लिए थे मेरे पति ने इनसे पैसे लिए थे और पैसे के कारण ही हम पच्चीस पच्चीस सौ लिए हुए थे।
कितना कितना पैसा आपके पास? पच्चीस सौ रुपया।
जी।
बड़ी बात है, पच्चीस सौ रुपये के लिए किसी का घर जला दिया जाता है, आखिरकार कानून कहाँ है? पच्चीस सौ रुपया, और जबकि सबसे बड़ी बात है कि पति मर चुके हैं, स्वर्गीय हो चुके हैं, तो इतनी छोटी रकम के लिए कोई किसी का घर जला देगा, ये कहीं ना कहीं मानवता जो है वो ख़त्म हो गई है। हम बात करेंगे सीमा जी से। सीमा जी, आप ये कितनी पुरानी घटना है? अब पच्चीस सौ रुपया कब लिया था आपके हस्बैंड ने?
पच्चीस सौ रुपया हमारे हस्बैंड ने लिए थे तो उनका जिंदे थे तभी जाके वो लिए।
नहीं तो कब कि, कितना साल पहले?
फिर भी ज़्यादा साल नहीं, चार पाँच साल पहले ही लिए हुए थे। पति का डेट किया हुआ है, अढ़ाई साल हो रहा है।
अच्छा, इनके प, प, करीब जो है तो तीन तीन चार साल पहले पति ने जो है पच्चीस सौ रुपये लिया था और इनके पति को मरे हुए भी अढ़ाई साल हो चुका है। तो कहीं ना कहीं मानवता भी देखना चाहिए, लेकिन शंभू सिंह और रणधीर सिंह ने मानवता नहीं देखा और एक विधवा औरत को उजाड़ने का काम किया। ये जो ज़मीन है आपका, ये आपके हिस्से का ज़मीन है?
जी, ये मेरे हिस्से की ज़मीन है।
कितना ज़मीन पड़ता है आपको?
बस ये इतने ही थोड़ा सा ही ज़मीन है, ज़्यादा ज़मीन नहीं है तो घर पर ही ज़मीन है हमारा।
तो दस से पंद्रह धुर। अच्छा, दस से पंद्रह धुर ज़मीन है जिसमें ये अपना मरई बनाकर किसी प्रकार से अपना जीवन काट रही थी और ये मरई जला दिया। अभी आप कहाँ रह रही हैं?
अभी हम कहाँ रह रहे हैं, बस गोतनी लोग के ही साथ में रह रहे हैं। गोतनी लोग बोल रही हैं कि तब तक तुम्हारा नहीं बना तो आओ मेरे घर पे रहो, कहाँ जो रोड पे हाथ
समाज के द्वारा और गोतनी जो है उनके द्वारा मदद किया जा रहा है। अभी इनका घर नहीं बना है, इसलिए जो है सो इंदिरा आवास वगैरह कुछ मिला हुआ है आपको?
कुछ भी नहीं मिला है हमको।
राशन कार्ड बना हुआ है?
राशन कार्ड है, वही तो राशन मिल रहा है तो बच्चे लोग का आहार है।
राशन कार्ड ही आहार मतलब इनका आधार बना हुआ है, इंदिरा आवास नहीं बना।
नहीं मिला इंदिरा आवास। एक और भी जैसे छोटा सा दुकान भी मिला था, वो भी जल के राख हो चुका है।
के बहुत मुसीबत में है एक विधवा औरत के लिए अपना जीवन कर रहा। कितने बच्चे हैं आपको?
चार बच्चे हैं, एक इसमें एक लड़का है और तीन लड़की है। तो एक लड़की को फूफू अपना साथ में रखती हैं क्योंकि गरीबी हालत के कारण एक फूफू के ही पास में वो छोटी बच्ची रहती है। जो बच्ची ग्यारह साल की है लड़की, वो फूफू के साथ रहती है और ये दो लड़की मेरे साथ रहती है, एक लड़का यही है।
तीन बच्चों का भरण पोषण करना है एक विधवा औरत के लिए। राशन कार्ड पे जो अनाज मिलता है उससे परिवार का मतलब भोजन चलता है, दूसरा कोई आमदनी का जरिया नहीं है। और सबसे बड़ी बात है कि समाज में सरकार के द्वारा बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं, गरीबों को देखा जाता है, लेकिन सवर्ण जाति में भी गरीब होते हैं। हम जानेंगे किस जाति से हैं आप, किस जाति से आती हैं?
जी राजपूत हैं।
राजपूत समाज से हैं। और सबसे बड़ी बात है कि राजपूत जाति की यहाँ पे सांसद है बीना देवी जी, महिला हैं और उनके संसदीय क्षेत्र में इस तरह की घटना हो रही है। राजपूत समाज के लोग ही राजपूत समाज के लोगों को प्रताड़ित कर रहे हैं। कहीं ना कहीं मानवता भी खत्म हो रही है, सामाजिक सौहार्द भी खत्म हो रहा है। गरीब विधवा है जिसके लिए मदद का हाथ उठना चाहिए था, आज उसको उजाड़ने के लिए हाथ उठ रहा है। हमको स्थानीय कुछ ग्रामीण लोगों से भी बात करेंगे। आ, क्या नाम है चाचा आपका?
हमारा नाम गणेश सिंह।
गणेश सिंह। क्या सीमा देवी के आप क्या क्या, क्या लगते हैं?
परदारी में भावो लगता है।
परदारी में भाव लगता है। ये जो मामला है इसके बारे में कुछ बताएंगे क्या?
हाँ बताएंगे। माने जे ई पैसा लिया हुआ था एक व्यक्ति पैसा जे लिया वो मर गया तो एकरा पर दाबी दिया जे दाबी दिया मारपीट किया अथी किया ओकर साड़ी उड़ी फाड़ दिया अथी किया माने जे वो अपना ससुर के खाना ले जा रहा था तो आ कहा जे बोलू पैसा दे दो ना तो घर में खींच के ले जाएंगे।
जी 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 हाँ जी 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 अच्छा अच्छा।
ऐसे ऐसे किया मारपीट किया रात में आग लगा दिया।
आप लोगों ने देखा क्या आग लगाते हुए?
हाँ हम तो नहीं देखे हम तो सोए हुए थे।
जी हाँ।
हल्ला हुआ तो उठे तब हाँ फलना फलना आदमी आग लगा के भागल जा रहा है।
अच्छा, हल्ला हुआ था। आग लगाते हुए सीमा देवी आपने किसी को मतलब जो नाम आप बता रही है क्या उन लोगों को देखा था क्या?
जी हम देखे थे आग लगाते हुए रणधीर सिंह, शंभू सिंह, देवनाथ सिंह और अंकित सिंह, ये तीनों मिल
तो ये लोग आग लगाते समय क्या कह रहे थे? कुछ कह रहे थे, कुछ आवाज वाज कुछ आ रहा था?
नहीं आवाज़ तो हम तो गहरी नींद में सो रहे थे, हम तो उतना नहीं देखे हैं, हम देखे हैं, मतलब हम नींद में सो रहे थे,
तो फिर फिर आप फिर कैसे देख लीजिए जब गर्मी ने
आग लगा ना तो झड़क लगा तो उठ के भागा।
आवाज़ आग झड़क लगा ना तब उठ के हम जब बाहर की तरफ निकले तो ये चारों आदमी को देखते बात करते हुए चारों आदमी इधर से निकल के भागे।
तो मतलब इनको आपने भागते हुए देखा?
हाँ, चारों आदमी को आग लगा के भागते हुए हम देखे हैं।
चारों चार लोगों को इन्होंने आग लगाते हुए देखा और आग लगाकर भागते हुए देखा। सीमा देवी में सो रहे थे, जब उठी, जब आग का दहक निकला और उससे जब गर्मी महसूस हुई तो ये बाहर निकल के देखी तो ये चार लोग जो है वो भाग रहे थे। थाना का मामला बताइए, जब आप एफआईआर लेकर गई, क्योंकि आठ तारीख की ये घटना है और आज चौदह तारीख है, ये छः दिन में एफआईआर क्यों नहीं आपके ऊपर, मतलब क्यों नहीं एफआईआर दर्ज हुआ, क्या बोला गया?
बोला गया उसमें से रणधीर सिंह का शंभू सिंह का नाम काट के हटाइएगा तभी जाके आपका केस लेंगे, नहीं तो।
नहीं तो जो मेन अभियुक्त तो यही लोग हैं ना। एक हैं गांव के डीलर हैं, लोगों को रा, राशन उपलब्ध कराते हैं, देते हैं, सामाजिक काम में लगे रहते हैं। इनसे हम जानेंगे क्या मामला है। क्या सबसे पहले तो नाम बताइए।
हमारा नाम अमरजीत पासवान हुआ।
जी अमरजीत जी, क्या मामला है ये जो घर जला दिया गया है और कहीं ना कहीं ये कमज़ोर लोग हैं, और क्या मामला थोड़ा बताइए।
मामला इन लोगों का पहले से कुछ चल रहा है, पैसा का ही लेन देन है और आपस में ही लोग के कुछ घेर घार हुआ। बगल में ही मेरा, इनके बगल में ही मेरा बथान है जहाँ गाय खिलाते उलाते हैं। रात को हम सोए हुए थे, हल्ला हुआ तो इनके घर में आग लग रहा हुआ था। कुछ लोग के
नहीं तो आपने किसी को आग लगाते हुए देखा या भागते हुए देखा?
हम किसी को पहचाने नहीं कि फलना भाग रहा है, लेकिन भागते हुए देखा देखा हम पहचान नहीं पाए, कारण कि हम तो चश्मा लगाते हैं, हमको ठीक से दिखाई नहीं देता, उस समय चश्मा भी मेरे पास नहीं था, इसलिए हम नहीं पहचान पाए, लेकिन भागते हुए देखे।
अच्छा, भागते हुए देखा। नहीं तो जिन लोगों का ये नाम बता रहे हैं कि इन लोगों ने नाम लगाया, शंभू सिंह है, रणधीर सिंह है, तो इन लोगों के ऊपर जो आ, मतलब पूर्व में इनका झगड़ा चल रहा है, तो क्या आपको संदेह है कि यही लोग आग लगाए होंगे?
देखिए, जब संदेह तो होना ही है, कारण कि पहले भी मारने का धमकी दिया गया था, मारा गया था इनके साथ।
पहले भी कहा।
नहीं तो दिन में तो इनके साथ मारपीट हुआ ना।
जी जी हाँ, तब ये तो स्वाभाविक बात है, जब उस दिन में कहा कि हम तुमको मज़ा चखाएंगे तो मज़ा यही चखाया गया कि इनके घर में आग लगा दिया गया, समझे। आ वो तो इतना दबंग है कि अपने बहन का जमीन में घर बना के उस बेचारी को घर तोड़ के यहाँ से रेवाडी पहुँचा दिया, समझे। उसका अढ़ाई तीन बीघा जमीन ही जोते हुए हैं। और इन्होंने कहा, हम सुना कि क्या ये लोग केस लड़ेगा, एक हज़ार दो हज़ार देगा, हम पचास हज़ार दे के इसको जो चाहेंगे सो कर देंगे। तो ये लोग तो दबंग है, इनके सामने हम भी बोल रहे हैं, बोल तो रहे हैं, लेकिन हमारे साथ क्या होगा इसका भी हमको परिणाम भोगना होगा।
ये पासवान जी का कहना है कि हमने कह तो दिया, लेकिन हो सकता है कि कल को मेरे ऊपर भी कुछ कार्रवाई हो जाए, क्योंकि दबंग लोग हैं, पैसे वाले लोग हैं, कानून और पुलिस को खरीदने का काम कर सकते हैं। यही यही प्रत्यक्ष प्रमाण मिला है गोपालपुर में। एक और हमारे सामने बुजुर्ग हैं, चचा हैं, उनसे बात करेंगे। क्या नाम हुआ चचा आपका?
मेरा नाम सुरेंद्र सिंह हुआ।
सुरेंद्र जी, गांव की घटना है, एक विधवा महिला के साथ उत्पीड़न हुआ, क्या कहना है इसके बारे में?
जी, जिसके साथ हुआ है वो व्यक्ति जो है वो यहाँ हम लोग बीस पच्चीस घर जाति में राजपूत होते हैं, लेकिन वो किसी से भी उसका मर मिलाप नहीं रहता है। वो सबके साथ है, किसी को आज उसके साथ है मारपीट, कल उसके साथ है मारपीट, कभी उस पर केस कर देगा, कभी उस पर केस कर देगा। वही है, महिला पच्चीस सौ रुपया लिए हुए, कितना रुपया लिए हुए है मालूम नहीं, लेकिन उन कहने में आया कि पच्चीस सौ रुपया लिए हुए है, पति मर गया और पैसा ही देने में असमर्थ है, इसलिए जब भी जाती है इसका बथान उसी के घर के नज़दीक में पड़ता है और रास्ता में घेर घार करके इसके सामने छेड़खानी करता है और कहता है पैसा दो, तो कहता है कि पैसा हम कहाँ से दें। और इसके बाद में देखे हम नहीं थे तो मारपीट दिन में किया था, शाम को जानू और कहा कि तुमको हम ये कर देंगे वो कर देंगे, और वही नतीजा दे के वो किया है। और थाना में एफ आई आर करने के बाद थाना के साथ ही देख कर मिलिया है, यही है। आज चार दिन पाँच दिन नहीं लिया, आज चार पाँच दिन कागज़ दिया हो गया, नहीं ले रहा है।
नहीं, थाना तो एफ आई आर अब इनका नहीं लिया है ना। नहीं तो आप लोग तो समाज, समाज के प्रबुद्ध लोग हैं, बुद्धिजीवी लोग हैं, आप लोग थाना क्यों पे क्यों नहीं पहुंचे और क्यों नहीं कहा कि
थाना पर तो सर थाना पर पहुँचे हुए थे, हमने बड़ा बाबू को भी कहा तो बड़ा बाबू कहें कि जांच पड़ताल होगा तो ये होगा वो होगा, तो सर देख जांच पड़ताल ही होगा तो इसके लिए
नहीं तो थाना में एफ आई आर होगा तब ना जांच होगा, एफ आई आर लिखने से पहले जांच थोड़ी होता है।
जांच एफ I R दिया हम, हाँ हम एफ आई आर हम दिए हुए थे, वो हम लोग पांच आदमी जा कर के एफ आई आर दिए हुए थे, एप्लीकेशन दिए थे
नहीं तो था, थाना प्रभारी से आपको पूछना चाहिए था कि एफ आई आर का मतलब क्या होता है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। हमने घटना की जानकारी दी, अब आपको जांच करना है।
जी।
जांच तो थाना प्रभारी नहीं करेंगे, जांच तो डीएसपी करेंगे ना कि भाई ये मामला सत्य है कि नहीं। उनका काम था एफआईआर लिखकर, एफआईआर नंबर देकर, केस लगाकर इनको आगे फॉरवर्ड करना, लेकिन वो तो अपना काम नहीं कर रहे हैं। आप लोग इस बारे में उनसे कोई जांच मतलब ये बातचीत नहीं किए कि आप कानून का उल्लंघन कर रहे हैं, आपके ऊपर भी एफआईआर हो सकता है, एफआईआर नहीं लिखने का।
हम लोग को बोलने नहीं देते, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को बोलने के लिए कोई उतना अथी नहीं है। हम लोग बराबर थाना पर जाने वाले लोग नहीं हैं, इसलिए कि हम लोग को
बड़ी बात है, कमज़ोर लोग हैं, साधारण लोग हैं, कानून के मसले को नहीं समझते हैं, कानून को नहीं जानते हैं, क्योंकि कानून इतना पेचीदा है कि आम आदमी इससे डरता है, आम आदमी थाना पे जाने से डरता है और इसी का नाजायज़ फ़ायदा जो है वो थाना प्रभारी महोदय उठा रहे हैं। थाना जी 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 कहिए।
किसी गणेश सिंह के परिवार से भाई भा गणेश सिंह का भाई नहीं रहता है, बाहर रहता है, एक लड़का है, वो भी बाहर रहता है। उनका पत्नी पत्नी है और लड़की तीन है, वो जा कर के वो बथान है, वहाँ गाय वो खिलाती है, गरीब परिवार से लोग आते हैं, गाय वो खिलाता है, उसके बीच में मारपीट कर करके हर कुछ वो किया आज जा कर के थाना में एफ आई आर दर्ज कराया है, उस पर एक सौ तीन सौ सात लगा दिया गया है थाना को, थाना लगाया है। बिना इंजरी के, कोई रिपोर्ट नहीं है, ऐसा होता है क्या? कि तीन सौ सात लगा दिया गया, चौवन लगा दिया गया।
बड़ी बात तो उसको अच्छा अच्छा उस एफ आई आर की कॉपी है?
होगा है सर।
हैं?
सर कोई उसमें नहीं है। और उसको लगा दिया गया है। इधर।
बड़ी बात है, सभी लोगों का कहना है कि थाना के द्वारा जो है वो दबंगों का साथ दिया जा रहा है, पैसे वाले लोगों का साथ दिया जा रहा है, गरीब के साथ न्याय नहीं है। गरीब चाहे किसी भी जाति का हो, गरीब हर जगह मरता है और पैसे वाले किसी भी जाति के हों वो गरीब का उत्पीड़न करते हैं। ये मामला उत्पीड़न का है और सबसे बड़ी बात है कि कर्जा थाना के जो प्रभारी महोदय हैं वो शायद कानून नहीं जानते हैं या कानून को ताक पे रख के नौकरी कर रहे हैं। जांच जो है वो एफआईआर के बाद होता है, एफआईआर से पूर्व कोई जांच नहीं होती है। एफआईआर लिखना कानूनन अधिकार है, एफआईआर उनको लिखना है। अगर मामला असत्य पाया जाएगा तो वो वो डीएसपी जांच में असत्य साबित हो जाएगा, लेकिन एफआईआर लिख कर कानूनन कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन थाना प्रभारी महोदय ने ये काम नहीं किया। ये साबित होता है कि कहीं ना कहीं थाना प्रभारी महोदय बिक गए हैं। अब कैसे न्याय मिलेगा ये देखना होगा।